ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आइए जानते हैं सावन मास शुक्ल पक्ष में प्रदोष व्रत कब है। आज मैं आप लोगों को श्रावण मास का आध्यात्मिक महत्व के बारे में बताने जा रही हूँ। श्रावण मास का इतना अधिक महत्व हमारे शास्त्रों में क्यों बताया गया है, आइए जानते हैं। श्रावण अथवा सावन हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष का पांचवा महीना ईसवी कैलेंडर के अनुसार जुलाई या अगस्त माह में पड़ता है। इस वर्ष श्रावण मास 22 जुलाई से 19 अगस्त तक रहेगा। इसे वर्षा ऋतु का महीना या पावस ऋतु भी कहा जाता है, क्योंकि इस समय बहुत वर्षा होती है। इस माह में अनेक महत्वपूर्ण त्यौहार मनाए जाते हैं, जिसमें हरियाली तीज, रक्षाबंधन, नाग पंचमी, श्रावण पूर्णिमा और दक्षिण भारत में नारियली पूर्णिमा व अवनी अवित्तम, मध्य भारत में कजरी पूनम, उत्तर भारत में रक्षाबंधन, गुजरात में पवित्रोपना के रूप में मनाया जाता है। त्योहारों की विविधता ही तो भारत की विशिष्टता की पहचान है। श्रावण यानी सावन, सावन माह में भगवान शिव की आराधना का विशेष महत्व है। इस माह में पड़ने वाले सोमवार सावन के सोमवार कहे जाते हैं, जिसमें स्त्रियां तथा विशेष तौर से कुंवारी युवतियां भगवान शिव के निमित्त व्रत रखती हैं। महादेव को प्रिय है सावन का महीना। सावन माह के बारे में एक पौराणिक कथा है कि जब सनत कुमारों ने भगवान शिव से उन्हें सावन महीना प्रिय होने का कारण पूछा तो भगवान भोलेनाथ ने कहा कि जब देवी सती ने अपने पिता दक्ष के घर में योग शक्ति से शरीर को त्याग दिया था, उससे पहले देवी सती ने महादेव को हर जन्म में पति के रूप में पाने का प्रण किया था। अपने दूसरे जन्म में देवी सती ने पार्वती के नाम से हिमाचल और रानी मैना के घर में पुत्री के रूप में जन्म लिया। पार्वती ने युवा अवस्था के सावन महीने में निराहार रहकर कठोर व्रत किया, भगवान शिव को प्रसन्न करके उनसे विवाह किया, जिसके बाद ही महादेव के लिए यह विशेष हो गया। इसके अतिरिक्त एक अन्य कथा के अनुसार मार्कंडेय ऋषि के पुत्र मार्कंडेय ने लंबी आयु के लिए सावन माह में ही घोर तप किया।
और भगवान शिव की कृपा से उन्होंने अपनी लंबी आयु प्राप्त करी और यमराज भी उनके सामने नतमस्तक हो गए। भगवान शिव को sawan का महीना प्रिय होने का एक अन्य कारण यह भी है कि भगवान शिव sawan के महीने में पृथ्वी पर अवतरित होकर अपने ससुराल गए थे और वहां उनका अर्ध और जल अभिषेक किया गया था। माना जाता है कि प्रत्येक वर्ष sawan माह में भगवान शिव अपने ससुराल आते हैं। भूलोकवासियों के लिए शिव कृपा पाने का यह उत्तम समय होता है। sawan माह में भगवान शिव की पूजा की जाती है। sawan मास में भगवान शंकर की पूजा उनके परिवार के सदस्यों के संग करनी चाहिए। इस माह में भगवान शिव के रुद्रा अभिषेक का विशेष महत्व है, इसलिए इस मास में प्रत्येक दिन रुद्रा अभिषेक किया जा सकता है, जबकि अन्य माह में शिव वास का मुहूर्त देखना पड़ता है। भगवान शिव के रुद्राभिषेक में जल, दूध, दही, शुद्ध घी, शहद, शक्कर या चीनी, गंगा जल तथा गन्ने के रस से आदि से स्नान कराया जाता है। अभिषेक कराने के बाद बेलपत्र, समीपत्र, कुशा, दूब आदि से शिव जी को प्रसन्न करते हैं। अंत में भांग, धतूरा, श्रीफल भोलेनाथ को भोग के रूप में चढ़ाया जाता है। शिवलिंग पर बेलपत्र, समीपत्र चढ़ाने का वर्णन पुराणों में भी किया गया है। बेलपत्र भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। कहा जाता है कि आक का एक फूल शिवलिंग पर चढ़ाने से सोने के दान के बराबर फल मिलता है। हजार आक के फूलों की अपेक्षा एक कनेर का फूल, हजार कनेर के फूलों को चढ़ाने की अपेक्षा एक बेलपत्र से दान का पुण्य फल मिलता है। हजार बेलपत्रों के बराबर एक द्रोण या गुमा फूल फलदायी होता है। हजार गुमा के बराबर एक चिचिड़ा, हजार चिचिड़ा के बराबर एक कुश का फूल, हजार कुश फूलों के बराबर एक शमी का पत्ता, हजार शमी के पत्तों के बराबर एक नील कमल, हजार नील कमलों से ज्यादा एक धतूरा और हजार धतूरा से भी ज्यादा एक शमी का फूल शुभ और पुण्य फल देने वाला होता है। आइए जानते हैं बेलपत्र के बारे में। आइए सुनते हैं बेलपत्र की एक कथा। भगवान शिव को प्रसन्न करने का सबसे सरल तरीका उन्हें बेलपत्र अर्पित करना। बेलपत्र के पीछे भी एक पौराणिक कथा का महत्व है। इस कथा के अनुसार भील नाम का एक डाकू था। यह डाकू अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए लोगों को लूटता था। एक बार sawan माह में यह डाकू राहगीरों को लूटने के उद्देश्य से जंगल गया और एक वृक्ष पर चढ़कर बैठ गया।
एक दिन रात पूरा बीत जाने पर भी उसे कोई शिकार नहीं मिला। जिस पेड़ पर वह डाकू छिपा था वह बेल का पेड़ था। रात दिन पूरा बीतने पर वह परेशान होकर बेल के पत्ते तोड़कर नीचे फेंकने लगा। उसी पेड़ के नीचे एक शिवलिंग स्थापित था। जो पत्ते वह डाकू तोड़कर नीचे फेंक रहा था वह अनजाने में ही शिवलिंग पर गिर रहे थे। लगातार बेल के पत्ते शिवलिंग पर गिरने से भगवान शिव प्रसन्न हो गए और अचानक ही डाकू के सामने प्रकट हो गए और डाकू को वरदान मांगने को कहा। उसी दिन से बेलपत्र का महत्व और बढ़ गया। यह थी संपूर्ण जानकारी श्रावण मास के बारे में। यूं तो पूरे सावन का महीना भगवान शंकर का प्रिय महीना है। कहा जाता है कि सावन का महीना भगवान शंकर को अत्यंत प्रिय है और इस महीने में पड़ने वाला प्रदोष व्रत, शिवरात्रि व्रत या सावन का सोमवार व्रत, यह सारे व्रत ही भगवान शंकर को अत्यंत प्रिय व्रत माना गया है। कहा जाता है कि जो कोई भी इन व्रतों को करता है भगवान शंकर अपने भक्त की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। प्रदोष व्रत उस दिन किया जाता है जिस दिन त्रयोदशी तिथि पड़ती है। दोनों ही पक्षों में दो त्रयोदशी तिथि पड़ती है, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। तो आइए जानते हैं सावन मास शुक्ल पक्ष में पड़ने वाला प्रदोष व्रत कब धारण किया जाएगा और इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है। जो भी व्रती प्रदोष व्रत को करता है भगवान शंकर उस व्रती की सारी मनोकामनाओं की पूर्ति कर देते हैं। कहा जाता है कि जो कोई भी साल के सारे प्रदोष व्रत करता है वह सावन का एक प्रदोष व्रत करने से व्रती को 100 गाय के दान के बराबर फल की प्राप्ति होती है, केवल एक प्रदोष व्रत सावन में रखने से। प्रदोष काल कौन सा काल होता है यह जानते हैं। सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद के जो बीच का समय होता है इस समय को प्रदोष काल कहते हैं। यह काल लगभग डेढ़ घंटे का होता है। यह पूजन करने का शुभ मुहूर्त होता है। सावन शुक्ल पक्ष 2024 त्रयोदशी तिथि प्रारंभ है 17 अगस्त 2024 दिन शनिवार को सुबह आठ बजकर के सात मिनट से और त्रयोदशी तिथि समाप्त होगा रविवार 18 अगस्त 2024 सुबह पाँच बजकर के बावन मिनट पर। त्रयोदशी तिथि शाम को मिलने के कारण प्रदोष व्रत शनिवार को किया जाएगा।
शनिवार को प्रदोष व्रत धारण करने के कारण इस व्रत को शनि प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाएगा। शनि प्रदोष व्रत संतान के सुख के लिए की जाती है। 17 अगस्त 2024 दिन शनिवार, शनिवार को व्रत किया जाएगा। 17 अगस्त 2024 दिन शनिवार, सूर्योदय है पाँच बजकर के बत्तीस मिनट प्रातः, सूर्यास्त है छह बजकर के इक्यावन मिनट सायं। इस दिन पूर्वा अखाड़ा नक्षत्र है ग्यारह बजकर के उनचास मिनट तक। प्रीत योग है दस बजकर के सैतालीस मिनट तक। इसके बाद आयुष्मान योग लग जाएगा। आइए जानते हैं पूजन विधान। व्रती को चाहिए कि ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान ध्यान करके भगवान शंकर की पूजा करने शिवालय में जाएं। भगवान शंकर की पूजा पूरे परिवार सहित करनी चाहिए। भगवान शंकर को अभिषेक करना चाहिए। जल से दूध, दही, शक्कर, घी, शहद, इसके बाद में फिर गंगा जल से स्नान कराएं। इसके बाद भगवान शंकर का श्रृंगार करें। फल, फूल, बेलपत्र, शमी के पत्र, आक का फूल, कनेर का फूल, इस प्रकार से जितने भी फूल भगवान शंकर को पसंद है वह सारे फूल भगवान शंकर के ऊपर अर्पित करें। पीले चंदन लगाएं, काला तिल और साबुत चावल चढ़ाएं भगवान शंकर के ऊपर। नाग देवता जो हैं उन्हें भी अवश्य ही चढ़ाएं। साथ में भगवान गणेश की पूजा करें, माँ पार्वती की पूजा करें, कार्तिकेय जी की पूजा करें, नंदी जी की पूजा करें। इस प्रकार से भगवान शंकर की पूरे परिवार समेत पूजन करना चाहिए प्रातःकालीन। इसके बाद घर आकर के फलहार लेना चाहिए। सारा दिन भगवान शंकर को याद करते हुए ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते ही रहना चाहिए। इस प्रकार से सारा दिन व्यतीत करनी चाहिए। व्रती को चाहिए कि इस दिन किसी की भी बुराई ना करें, किसी से भी बुराई ना सुने और बाल ना काटें, नाखून ना काटें। इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। फिर शाम के समय में प्रदोष काल के पहले स्नान ध्यान करके फिर प्रदोष काल के समय शिवालय में जाकर के भगवान शंकर की पूर्ण विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। साथ में उनके परिवार की भी पूजा करनी चाहिए। और पूजा करने के बाद में शाम के समय पूरे विधान से पूजा करने के बाद वहीं पर आसन लगाकर बैठ जाएं और Pradosh vrat katha को पढ़ें अथवा सुनें। उसके बाद आरती करें। आरती करने के बाद भगवान शंकर की स्तुति करें प्रेम पूर्वक। उसके बाद घर आ जाएं।
प्रदोष व्रत में सेंधा नमक या फलहारी नमक आप जिसे कहते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। बहुत लोग दो टाइम फलहारी नमक का प्रयोग करते हैं, बहुत लोग एक बार ही फलहारी नमक का प्रयोग करते हैं। साथ में एक भोजन किया जाता है, साथ ही एक अन्न का सेवन किया जाता है। दो अन्न का सेवन निषेध माना गया है। एक अन्न का मतलब होता है आप पूड़ी लें, पराठा लें, उसके साथ में फलहारी सब्जी लें, जैसे कि आप आलू लें या दही लें, इस तरह की चीजें लें। पराठा दही के साथ लें, पूड़ी दही के साथ लें। दूसरा अनाज रूपी कोई भी सब्जी का प्रयोग नहीं किया जाएगा। इस तरह से शाम के समय में एक बार एक अन्न का ग्रहण करने का विधान शास्त्रों में बताया गया है। इस प्रकार से विधि विधान से भगवान शंकर की पूजा करनी चाहिए। पूजन के शुभ मुहूर्त प्रदोष काल में। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिख दीजिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।